सपा की रैली हुई है ओम प्रकाश सुभाषपा की, उसके बाद आज बीजेपी ने पीसी करके आरोप लगाया कि वो जो रैली थी सपा के गुंडों की थी।
ये बदहवासी में बोल रहे हैं। योगी जी कहते हैं सारे गुंडे जेल में हैं, और अगर ये कहते हैं तो मैं तो ये कहता हूँ जो एडीआर की रिपोर्ट है, समाजवादी पार्टी या किसी राजनीतिक व्यक्ति का आरोप नहीं है, एडीआर की रिपोर्ट कहती है कि सारे गुंडे और अपराधी सरकार में हैं। और anil rajbhar को यकीन नहीं हो तो माननीय मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के ऊपर का आपराधिक केस देख ले और बता दें आपको कि वो आपराधिक केस आईपीसी की धाराएं किसके ऊपर लगती है। और योगी के रूप में जिस व्यक्ति के ऊपर तमाम आपराधिक मुकदमे लगे थे, वो मुख्यमंत्री बनने के बाद भी इतना राजनीतिक और नैतिक साहस नहीं था कि अपनी सरकार में ही न्यायालय के ऊपर भरोसा करते और न्यायालय से फैसला आने देते। केस वापस करने वाले आपराधिक धाराओं से सुसज्जित अपराध की बात करें अच्छा नहीं लगता है। सारे और गुंडे और माफिया भारतीय जनता पार्टी में जाकर पवित्र हो जाते हैं। ये गुंडों और माफियों की सरकार इनकी बदहवासी में बोली गई ये भाषा है।
वो कल आरोप लगा है कि उस पर माफियाओं का पैसा लगा था, वही रैली की गई थी।
सूप तो सूप चलनियो हसे, अदानी अंबानी के टुकड़ों पर पलने वाले चंदा चोरों की यह पार्टी किसी और के ऊपर आरोप लगाए, इससे ज़्यादा मजाक क्या हो सकता है।
क्या लग रहा है कल की रैली से भयभीत हैं लोग?
मैं बोला ना बदहवास हैं। स्टूल मंत्री की स्टूल छीनने वाला है, anil rajbhar को अपनी नौकरी पर आ गया है कि सब कुछ करते रह गए और इतनी बड़ी रैली हो गई। आपको पता है कल प्रशासन ने नेट को ऑफ कर दिया था, सड़क जाम कर दिया था, पुलिस की कोई व्यवस्था नहीं थी। चाहता था प्रशासन की सड़क जाम रहे, लेकिन पूर्वांचल से सुपड़ा साफ और किसान कभी नहीं करेंगे इनको माफ।
एक और बात जनता में चल रही है कि जो omprakash rajbhar वादे कर रहे थे उसमें akhilesh yadav ने हामी नहीं भरी।
जनता में नहीं कर रहे हैं चर्चा है। जनता में सिर्फ एक चर्चा है कि सरकार से मुक्ति कैसे पाई जाए, योगी को वापस मठ में कैसा भेजा जाए। जनता में सिर्फ एक चर्चा है कि akhilesh yadav कब मुख्यमंत्री बन के आ रहे हैं। बड़ी उम्मीद लगी है akhilesh yadav के ऊपर और इंतजार है, और मैं आपको बता रहा हूं कि akhilesh yadav आ रहे हैं मुख्यमंत्री बनकर।